नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोगों को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ राजनीतिक विज्ञान chapter 5 समकालीन दक्षिण एशिया पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, देशों की पहचान करें। नंबर एक, राजतंत्र, लोकतंत्र समर्थक समूहों और आदिवासियों के बीच संघर्ष के कारण राजनीतिक अस्थितियाँ का वातावरण बना। ख, चारों तरफ भूमि से घिरा देश। ग, दक्षिण एशिया का वह देश जिसने सबसे पहले अपनी अर्थव्यवस्था का उदारीकरण किया। घ, सेना और लोकतंत्र समर्थक समूहों के बीच संघर्ष में सेना ने लोकतंत्र के ऊपर बाजी मारी। अंग, दक्षिण एशिया के वेफद्र में अवस्थित इस देश की सीमाएं दक्षिण एशिया के अधिकांश देशों से मिलती हैं। च, पहले इन द्वीप में शासन की भागदौड़ सुल्तान के हाथ में थी, अब यह गणतंत्र है। छ, ग्रामीण क्षेत्रों में छोटी बचत और सहकारी की व्यवस्था वेफ कारण इस देश को गरीबी कम करने में मदद मिली है। ज, एक हिमालयी देश जहां संवैधानिक राजतंत्र है, यह देश भी हर तरफ से भूमि से घिरा है। उत्तर क नेपाल, ख नेपाल, ग श्रीलंका, घ पाकिस्तान, अंग भारत, च महाद्वीप, छ बांग्लादेश, ज भूटान। प्रश्न नंबर दो, दक्षिण एशिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? क दक्षिण एशिया में सिर्फ यह कथन यह एक तरह की राजनीतिक प्रणाली चलती है। ख बांग्लादेश में और भारत ने नदी जल की हिस्सेदारी के बारे में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। ग साफ्टा पर हस्ताक्षर इस्लामाबाद के बारहवें सार्क सम्मेलन में हुई। घ दक्षिण एशिया की राजनीति में चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। उत्तर क। प्रश्न नंबर तीन, पाकिस्तान के लोकतंत्रीकरण में कौन कौन सी कठिनाइयाँ हैं? उत्तर पाकिस्तान में सैनिक हस्तक्षेप, कट्टरवाद कट्टरतावाद, आतंकवाद, धर्मगुरु एवं भूस्वामी अभिजनों के सामाजिक प्रभाव ने लोकतंत्र के मार्ग में कठिनाइयाँ पैदा की है। पाकिस्तान में विशेषकर सैनिक तानाशाही ने लोकतंत्र के मार्गों में सर्वाधिक रुकावटें पैदा की हैं। पाकिस्तान और भारत के कंडवाइट भरे संबंधों की आड़ में पाकिस्तानी सेना ने सदैव पाकिस्तान में अपना दबदबा बनाए रखा तथा किसी भी भी निर्वाचित सरकार को ठीक ढंग से काम नहीं करने दिया। प्रश्न नंबर चार, नेपाल के लोग अपने देश के लोकतंत्र को बहाल करने में कैसे सफल हुए? उत्तर नेपाल अतीत के एक हिंदू राज्य था, फिर आधुनिक काल में सालों तक यहाँ से संवैधानिक राजतंत्र रहा। टॉस लेटर के दौर में राजनीतिक पार्टियां और आम जनता उत्तरदायी और पारदर्शी शासन के लिए आवाज़ उठाती रही, परंतु राजा नई सेना की सहायता से शासन पर पूर्ण नियंत्रण कर रहा था। अधिका आखिरकार राजा ने 1990 में लोकतंत्र समर्थक आंदोलन की वजह से नए लोकतांत्रिक संविधान की मांग मांग मानी, लेकिन आति अति लोकतांत्रिक सरकारों का कार्यकाल बहुत छोटा और समस्याओं भरा है। 1990 के दशक में नेपाल के अनेक हिस्सों पर माओवादियों ने प्रभाव जमा लिया। माओवादी सत्ताधारी सरकार के खिलाफ सशस्त्र सहस्त्र विद्रोह करना चाहते थे। इस वजह से सेना और माओवादी गुरिल्लों के बीच हिंसक लड़ाइयाँ हुई। इस प्रकार राजा की सेना लोकतंत्र समर्थक और माओवादियों के बीच त्रिकोणीय संघर्ष हुई। 2002 में राजा ने संसद भंग कर करके सरकार गिरा दिया और थोड़ा बहुत बचा हुआ लोकतंत्र समाप्त कर दिया। अप्रैल 2006 देशव्यापी लोकतंत्र समर्थक आंदोलन और प्रदर्शन हुआ। बाध्य होकर राजा ज्ञानेंद्र ने संसद को बहाल किया। इस हिंसक प्रदर्शनों में सेवेन पार्टी अलायंस, माओवादी और सामाजिक कार्यकर्ता प्रमुख थे। फ़िलहाल नेपाल अपने इतिहास के एक द्वितीय दौर से गुजर रहा है, क्योंकि वहाँ संविधान सभा के गठन की दिशा में कदम उठाए जा रहे हैं, जो संविधान लिखेगी। नेपाल में राजतंत्र समाप्त होकर लोकतंत्र स्थापित हो चुका है। प्रश्न नंबर पाँच, श्रीलंका के जातीय संघर्ष में कितनी, किसकी भूमिका प्रमुख है? उत्तर, श्रीलंका के जातीय संघर्ष में प्रमुख भूमिका कट्टरपंथी सिंहली और तमिल उग्रवादियों की है। श्रीलंका में आज़ादी के बाद से ही लोकतंत्र कायम है। आज़ादी के बाद ही श्रीलंका की राजनीति का बहुसंख्यक सिंहली समुदाय किसानों का दबदबा दबदबा रहा है। यह लोग भारत छोड़कर श्रीलंका में बसी एक बड़ी तमिल आबादी के खिलाफ है। सिंहलियों का मानना है कि तमिलों के साथ कोई रियायत नहीं बरती जानी चाहिए। इस अपेक्षा भरे वर्ताव से एक उग्र तमिल राष्ट्रवाद की आवाज़ बुलंद हुई। उन्नीस सौ तिरासी के बाद से उग्र तमिल संगठन लिबरेशन टाई टाइगर्स ऑफ तमिल श्री श्रीलंकाई सेना के साथ सशस्त्र संघर्ष कर रहा है। प्रश्न नंबर छः, भारत और पाकिस्तान के बीच हाल में क्या समझौते हुए? उत्तर नंबर एक, 2004 में श्रीनगर मुजफ्फर मुजफ्फराबाद के बीच बस सेवा की शुरुआत पर दोनों देशों में सहमति बनी। नंबर दो, भारत पाक ने परस्पर आर्थिक समझौते किए। नंबर तीन, भारत पाक ने साहित्य, कला एवं संस्कृति तथा खिलाड़ियों को वीज़ा देने के लिए आपस में समझौता किया। नंबर चार, भारत पाक युद्ध को कम करने के लिए परस्पर विश्वास बहाली के उपायों पर सहमत हुई हैं। नंबर पाँच, जुलाई 2015 में रूस के शहर उफ़ा में दोनों देशों के प्रधानमंत्रियों के बीच बातचीत हुई और दोनों नेताओं के मुंबई हमले के मुकदमे में तेजी और आरोपी की आवाज़ों के नमूने सौंपने पर सहमति बनी। नंबर छः, इसी बैठक में जुलाई 2015 आतंकवाद के दोनों देशों के एनएसए की मुलाकात, बीएसए रेंजर डीजी तथा डीजीएसएमओ संवाद पर सहमति बनी। नंबर सात, इसी बैठक में दोनों देशों ने धार्मिक पर्यटन को बढ़ावा देने पर सहमति व्यक्त की। क्वेश्चन नंबर सात, ऐसे दो मसले के नाम बताएँ जिन पर भारत बांग्लादेश वे बीच आपसी सहयोग हैं और इसी तरह दो ऐसे मसलों व नाम बताएँ जिन पर असहमति हैं। उत्तर नंबर एक, सहयोग के मुद्दे। क, भारत बांग्लादेश ने दिसंबर उन्नीस सौ छियानवे में फरक्का गंगा जल बंटवारे पर समझौता किया। ख, आतंकवाद। भारत बांग्लादेश आतंकवाद के मुद्दे पर सदैव एक रहे हैं। नंबर दो, असहयोग के मुद्दे। क, चकमा शरणार्थी। भारत बांग्लादेश के बीच असहयोग का एक मुद्दा चकमा शरणार्थी हैं। ख, भारत विरोधी गतिविधियाँ। बांग्लादेश में समय समय पर भारत विरोधी गतिविधियाँ होती रहती हैं। प्रश्न नंबर आठ, दक्षिण एशिया में द्विपक्षीय संबंधों को बाहरी शक्तियाँ कैसे प्रभावित करती हैं? उत्तर, देश पर बाहरी घटनाओं का असर होता ही है, चाहे वह अपने आप को इनसे अलग रखने की कितनी भी कोशिश करें। दक्षिण एशिया की राजनीति में चीन और संयुक्त राज्य अमेरिका का महत्वपूर्ण स्थान है। पिछले दशकों में भारत और चीन के संबंधों में काफ़ी सुधार हुआ है। भारत चीन संबंधों के लिए एक बड़ी कठिनाई कठिनाई चीन के पाकिस्तान के साथ रणनीतिक साझेदारी है। वैश्वीकरण के कारण एशिया महाद्वीप के यह दो बड़े देश ज़्यादा नज़दीक आए हैं। इसके आर्थिक संबंध उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद ज़्यादा मजबूत हुए हैं। दक्षिण एशिया में अमेरिका का प्रभाव शीत युद्ध के बाद तेज़ी से बढ़ा है। शीत युद्ध के बाद अमेरिका ने भारत और पाकिस्तान दोनों के साथ अपने संबंध में सुधार किया है और भारत पाक के बीच मध्यस्थता की भूमिका निभा रहा है। दोनों देशों में उदार उदार नीति अपनाने के साथ ही आर्थिक सुधार भी हुए हैं। इनसे अमेरिकी भागीदारी दक्षिणी एशिया में और गहरी हुई है। अमेरिका में दक्षिण एशिया मूल के लोग बहुतायत से हैं। इस क्षेत्र की जनसंख्या काफ़ी अधिक है और बाजार का आकार भी बड़ा है। इस कारण इस देश की सुरक्षा और शांति के भविष्य से अमेरिका के हित में बंधे हुए हैं। प्रश्न नंबर नौ, दक्षिण एशिया के देशों के बीच आर्थिक सहयोग की राह तैयार करने में दक्षेस सार्क ज़्यादा बड़ी की भूमिका और सीमाओं का आलोचनात्मक मूल्यांकन करें। दक्षिण एशिया की बेहतरी में दक्षेस सार्क ज़्यादा बड़ी भूमिका निभा सवेफ इसके लिए क्या आप सुझाव देंगे? उत्तर, आज के तकनीकी युग में कोई देश आपसी सहयोग के बिना उन्नति नहीं कर सकता। विश्व के लगभग सभी राष्ट्र आर्थिक उन्नति के लिए लगभग सभी एक दूसरे पर निर्भर करते हैं। इसी आपसी सहयोग को बनाने एवं बढ़ाने के विचार के दक्षिण एशिया के सात देशों ने दक्षेस की स्थापना की। सार्क ने दक्षिण एशिया के सदस्य राष्ट्रों की आर्थिक उन्नति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। आर्थिक सहयोग को बढ़ाने के लिए उन्नीस सौ पंचानवे में सार्क देशों ने साफ्टा को स्थापित किया। इस सहयोग को और अधिक बढ़ाने के लिए सार्क ने बारहवें शिखर सम्मेलन में साफ्टा को वर्ष 2006 में लागू करने की अनुमति दे दी। आर्थिक क्षेत्रों में सहयोग का महत्व सार्क देशों द्वारा अपनाए गए आर्थिक सहयोग कार्यक्रम का महत्व निम्नलिखित है। नंबर एक, दक्षिण एशियाई देशों द्वारा आर्थिक रूप से एक आर्थिक रूप से एक दूसरे से सहयोग के कारण इस क्षेत्र के लोगों के जीवन स्तर से भारी सुधार आया है। नंबर दो, इनमें आर्थिक विकास को गति पद प्रदान की है। नंबर तीन, आर्थिक देशों के चलने चलते सदस्य राष्ट्रों द्वारा एक दूसरे पर से विभिन्न प्रकार से कर हटाने से व्यापार को बढ़ावा मिला है। नंबर चार, दक्षिण एशियाई देशों की अर्थव्यवस्था में सुधार आया है। नंबर पाँच, आर्थिक क्षेत्रों में सहयोग के सार्क क्षेत्र देशों के संबंध में अधिक मजबूती आई है। सार्क सीमाएँ। नंबर एक, सार्क के सफलताओं में सदैव भारत पाक के कटु संबंध रुकावट पैदा करते हैं। नंबर दो, सार्क के सदस्य देश भारत जैसे बड़े देश पर पूर्ण विश्वास नहीं रख पा रहे हैं। नंबर तीन, सार्क के अधिकांश देशों में आंतरिक अशांति एवं अव्यवस्था इसके मार्ग में रुकावट है। नंबर चार, सार्क देशों में अधिक मात्रा में अनपढ़ता, बेरोजगारी तथा भुखमरी पाई जाती है, जो कि इसकी सफलता में बाधा पैदा करती है। सार्क की सफलता के लिए सुधार। नंबर एक, भारत पाक को अपने संबंधों को सार्क से दूर रखने चाहिए। नंबर दो, सार्क देशों को भारत पर विश्वास करना चाहिए। नंबर तीन, सार्क की सफलता के लिए सार्क देशों में शांति एवं स्थिरता आवश्यक है। नंबर चार, सार्क देशों को जल्द से जल्द इस क्षेत्र में अनपढ़ता, बेरोजगारी तथा भुखमरी को दूर रखना चाहिए होगा। प्रश्न नंबर दस, दक्षिण एशिया के देश एक दूसरे पर अविश्वास करते हैं, इससे अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर यह क्षेत्र एकजुट होकर अपना प्रभाव नहीं जमा पाता। इस कथन की पुष्टि में कोई भी दो उदाहरण दे और दक्षिण एशिया को मजबूत बनाने वे लिए उपाय सुझाएँ। उत्तर, दक्षिण एशिया के देशों में जहाँ सद सद्भाव और शत्रुता, आशा और निराशा तथा विश्वास और आपसी सहयोग देखने को मिलती है, वहीं कई बार एक दूसरे को लेकर अविश्वास भी नजर आता है। इस क्षेत्र के देशों के बीच सीमा और नदी जल के अतिरिक्त विद्रोह, जातीय संघर्ष, संसाधनों के बंटवारे, आतंकवाद को लेकर असामंजस्य सहित कई अन्य मसले हैं। इस कथन की पुष्टि इससे होती है कि अनेक संघर्षों और आपसी अविश्वास की वजह से उन्नीस सौ पचासी में शुरू किया गया दक्षिण South Asia Association of Regional Cooperation SAARC ज़्यादा सफल नहीं हो पाया। इस समझौते के तहत इन देशों के बीच आपसी इसके अलावा दक्षिण एशिया मुक्त व्यापार क्षेत्र समझौते सफ्टा पर 2004 में हस्ताक्षर किए गए। व्यापार में लगने वाले सीमा शुल्क कम किया गया, परंतु कुछ देश मानते हैं कि साफ्टा की आड़ लेकर भारत उनके बाजार में सेंध मारता मारना चाहता है और व्यापारिक मज, मज मौजूदगी के जरिए उनकी समाज व राजनीति पर असर डालना चाहता है। बहरहाल दक्षिण एशिया को वैश्विक मंच पर अपनी मजबूती दर्शाने के लिए सारे आंतरिक सीमा विवादों और मसलों से ऊपर उठकर अपने सांस्कृतिक गुण धर्मों और व्यापारिक हितों के लिए एकजुटता दिखानी चाहिए और आपसी विश्वास बहाली के प्रयास करने चाहिए। प्रश्न नंबर दस, दक्षिण एशिया के देश भारत को एक बाहुबली समझते हैं जो इस क्षेत्र वे छोटे देशों पर अपना दबदबा जमाना चाहता है और उनफे उनवे अंदरूनी मसलों में दखल देता है। इन देशों की ऐसी सोच व लिए कौन कौन सी बातें जिम्मेदार हैं? उत्तर, दक्षिण एशिया के छोटे देश भारत जैसे बड़े देश से डरते हैं। इन देशों के डरने के निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। नंबर एक, भारत दक्षिण एशिया की सर्वाधिक शक्तिशाली परमाणु एवं सैनिक शक्ति है। नंबर दो, भारत विश्व की बड़ी तेजी से उभरती आर्थिक व्यवस्था है। नंबर तीन, भारत एक महाशक्ति बनने की ओर अग्रसर है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.